ब्रम्हांड की अतह सुन्दर्ता और आश्चरे से भर देने वाली अलग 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 चीजे क्या ब्रम्हांड में मौझूद ये सब कुछ सिर्फ एक शनिक घटना से बनी है या ये किसी के द्वारा बनाए गए सोचे संजे डिजाइन का परिणाम है सदियों से धर्म और विज्ञान के बीच में ये जद्दो जहत चल रही है मगर अब विज्ञान प्रभावी रूप से हमारे क्रियेटर की तलाश कर रहा है कुछ फिजिसिस्ट का मानना है कि वो गणित में छुपा हो सकता है निरॉलोजिस्ट लोगों को लगता है कि वो क्रियेटर हमारे दिमाग में हो सकते है और कम्प्यूटर कोडर्स को लगता है कि वो क्रियेटर उन में से ही कोई एक है और हमारे दुनिया और कुछ नहीं बलकि उसका बनाया एक पहतरीन प्रोजेक्ट है ब्रम्हान, समय और खुद जीवन के सारे सीक्रेट्स समाए हुए हैं वर्म होल के अंदर हर कल्चर एक भगवान के कल्पना पेश करता है उसे एक ऐसी शक्ति के रूप में दिखाया जाता है जिसने हमारी दुनिया और हमें बनाया है लेकिन हम सब कॉस्मे क्रियेटर के होने की बात का भरोसा क्यों कर रहे हैं? क्या हमने इसके कल्पना की है ताकि हम अपनी संस्कृति और विचारों की रक्षा कर सके? क्या भगवान सच में है? वहाँ उपर? हम भगवान के वेज्ञानिक तलाश की यात्रा पर जाने वाले हैं और मैं वादा करता हूँ, इसमें बहुत मज़ा आएगा इसमें कई ऐसी बातों को जानेंगे जो हमारे विचारों को जिनजोड कर रख देगी सत्तर के दशक में मैंने अपनी बेटी के लिए एक एंट फार्म खरीदा था लेकिन थोड़े दिन खेलने के बाद वो उससे बोर हो गई मगर मैं नहीं हुआ मैं कांच के इस घर में मौजूद चीटियों की इस छोटी सी दुनिया को देख कर आश्चर रिचकित था और मैं सोच रहा था कि उन्हें मेरे बारे में क्या मालूम होगा जिसने उनके दुनिया बनाई थी फिर मेरे मन में जिग्यासा जागे कि क्या हम कभी अपने निर्माता के बारे में जान सकेंगे क्या हम जान सकेंगे कि उसने इस दुनिया को और हम जीवों को आखिर क्यों बनाया अर्से से वेग्यानिक इसका जवाब ढूंड रहे हैं कि इस ब्रम्हांड में हमारी जगह क्या है और कुछ लोगों ने दावा भी किया है कि उन्होंने हमारे निर्माता यानी भगवान की जलक देखी है 400 साल पहले इटली के गैलिलियों ने एक इंट्रिस्टिंग तथ्य बताया था उन्होंने कहां ये विशाल द्रिश्य जिसे हम प्रकृती कहते हैं उसकी भाषा दरसल गणित की भाषा है और उस समय से आज तक न्यूटन और आइंस्टाइन जैसे जीनियस लोगों ने गणित का सहारा लेकर प्रकृती के समीकरणों को सुलजाने का प्रयास किया है उन्होंने फिजिक्स के लॉस को चक्मा देने वाले समिकरणों को समझ कर भगवान को खोजने का प्रयास किया और इस लंबी लिस्ट में वो नाम जो आज चर्चा में है वो है गैरट लीसी का प्रम्हान को गणित के समिकरणों की मदद से काफी अच्छे से समझाया जा सकता है लेकिन उसके लिए आपको ये कलपना करनी पड़ेगी कि कुछ निश्चित परिस्थितियों में प्रकरती कैसे काम करती है उस कलपना के अधार पर आगे बढ़कर आप कुछ कारणों तरकों गणित की मदद से उसे सिद्ध कर सकते हैं या ये बता सकते हैं कि वो घटना कैसे हो रही है अपनी पीएजडी के बाद कैरेट ने दुनिया के रास्तों से हट कर अपने एडवेंचर के रास्ते को चुना जिसमें वो हवाई द्वीब पर रहे कर अपने जवाब खोज रहे हैं हम प्रकृती को समझने के प्रयासों के सिरे आपस में जोड़ नहीं पाए है रिसर्चर्स का एक तबका परमानूओं और दूसरा तारों की जानकारियां जुटाने में व्यस्त रहा और इन दोनों तबकों के परिणामों को आपस में किसी तरह से नहीं जोड़ा जा सका लीसी जैसे भौतिक शास्त्रियों का मानना है कि वक्त के साथ हम एक ऐसा समिकरण और थियोरी तेयार कर लेंगे जिससे ब्रह्मान का हर रहस्य सुलझाया जा सकेगा और इसे कहां जाएगा त्योरी ओफ एवरिधिंग और अगर वो सही हुए तो हम ये कह पाएंगे कि भगवान दरसल एक बहुत ही महान करने तक ये है गैरेट फिजिक्स से दुनिया के समिकरण को सुलझाने में जुटे है लेकिन इससे पहले कि हम फिजिक्स की इस दुनिया में उतरे और दिमाग चक्रा देने वाले गणितिये समिकरणों को समझे हमें इसके बेसिक्स को समझना चाहिए क्योंकि यहां हमारे क्रियेटर के मिलने की बड़ी संभावना है गैरेट के अलावा दुनिया के एक और बहतरीन कॉस्मोलोजिस्ट है जो अपने चॉकलेट प्रेम के लिए भी जाने जाते हैं जैसे कि परफेक्ट चॉकलेट सूफले बनाने के लिए निश्चित चीजों को एक निश्चित तापमान पर निश्चित समय के लिए गर्म करना पड़ता है इसी तरह हमारा ब्रहमांड भी जैसा हमें दिखता है वैसा चार मूल भूत फोर्सिस के बीच में एक बैलेंस होने के वजह से है वो चार forces जो हमारे ब्रह्मान को समेटे हुए हैं वो gravity, electromagnetism, weak और strong force ये आखिर के दो काफी खास हैं और दुनिया को सही से चलाने के लिए काफी ज़ादा महत्रोपूर भी है हम सब gravity से ही मुखातिब होते हैं उसकी वज़ा से हम चल पाते हैं, गिर जाते हैं, हम कुछ उठा पाते हैं और वो उठाई गई चीज गिरती भी gravity की ही वज़े से है Electromagnetism की help से हम चीजों के पीछे की chemistry को समच सकते हैं, जब हम कुछ पकाते हैं और उसकी उर्जा को इस्तमाल करते हैं तो वो कहीं न कहीं Electromagnetic उर्जा ही होती है Weak Forces Electromagnetism की तुल्ला में लाखो टन कमजोर होते हैं, मगर ये radioactive के लिए जिमेदार होता है हम जो के लखाते हैं उसमें potassium होता है, वो radioactive है और अगर उसकी मात्रा जादा हो जाए तो वो हमारे लिए जानलेवा भी हो सकता है सूरस दरसल एक nuclear reactor की तरह है Strong Forces की वज़ा से nuclear reaction में energy release होती है और वही ब्रह्मान में काम आती है और जब आप इन सारी चीजों को मिला देते हैं तो वो दुनिया के अस्तित्व को बनाए रखने में एक balanced समीकरण की तरहा काम करती है और अगर उन में से किसी को भी ज़्यादा या कम किया जाए तो काफी कुछ गलत हो सकता है शायद दुनिया खत्म हो सकती है सूरज खत्म हो सकता है DNA की संग्रचना बदल सकती है कई लोग इस बात को गोल्डी लॉक्स पैरेडियम भी कहते हैं जिसमें सब कुछ बैलेंस होना चाहिए बिलकुल इस सूफले की तरह ओ ये परफेक्ट है कुछ फिजिसिस सोचते हैं कि इन चारो फोर्सिस का इतना निश्चित कॉंबिनेशन भगवान के होने का सबूत है और उनमें से एक है डॉक्टर जॉन पोपिंग होन जो इस तरह की पहली रिसर्च कर रहे हैं डॉक्टर जॉन सब एटोमिक कणों पर की गई अपनी रिसर्च के लिए फेमस रहे हैं उन्हें बिटेन में सर की उपाधी मिली है लेकिन आप ये जानकर चौक जाएंगे कि वो आप एक चर्च में नई तरह की जिन्दिगी जी रहे हैं एक प्रीस्ट की तरह मैं सचमुच भगवान में विश्वास करता हूँ वो मेरी परवरिश का हिस्सा रहे है आज हम जिन चार मूलभूत फोर्चिस की बात करते हैं वो दरसल एक दुनिया के अस्थित्व के बारे में जानकारी देने वाला एक नक्षा है दुनिया के बारे में एक इंट्रेस्टिंग बात ये भी है कि जिन चार फोर्चिस के निश्टित कॉंबनेशन के हम बात करते हैं वो अलग-अलग रूपों में जारी तो है मगर किसी काम के नहीं है उनके परफेक्ट कॉंबनेशन से ही दुनिया की उत्वत्ती संभव है जो आज हम देख पा रहे हैं वोक्टर जौन के लिए ये मानना कठिन है कि हमारे संसार को जोडने वाले उन चार फोर्चिस का इतना परफेक्ट कॉंबनेशन किसी आक्स में घटना से हुआ होगा और उसके पीछे इश्वर जैसी किसी शक्ती का कोई हाथ नहीं है इन फोर्चिस के तरह शांदार टेनिंग से पता चलता है कि हम सिर्फ अकेले इस दुनिया में नहीं है और हमारे ब्रह्मांट से दूर भी दुनिया हो सकती है जिसका हम एक छोटा सा हिस्सा है लेकिन हम सभी इतने भागिशाली कैसे हो गए शायद धर्म से इस बात का ठीक ठक जवा मिल जाता है और धर्म भगवान के इर्दगर्द घुमता है मगर साइंटिस्ट मानते हैं कि इस शांदार कॉम्बिनेशन के बावजूद जो हम देख पा रहे हैं वो ब्रह्मांट का सिर्फ एक हिस्सा है और उसकी और भी कई पड़ते है डॉक्टर एलन गूत कॉस्मोलोजी की दुनिया में एक जाने माने नाम है उन्होंने ब्रह्मांट के विस्तार का सिधान दिया था जिससे ब्रह्मांट के विकास को समझने का अफसर मिलता है वो कहते हैं कि बिग बैंक से ठीक बात ब्रह्मांट का बहुत जबरदस्त विस्तार हुआ वो बलक छपकते ही पहले से एक लाख गुना बड़ा हो गया इस सिधान से हम इस दुनिया के अस्तित्व में आने को समझ सकते हैं लेकिन इस से एक और दिमाग हिला देने वाला तथ भी उजागर होता है कि मल्टिवर्ज भी हो सकते हैं ब्रह्मांट के विस्तार के सिधान्त की सबसे महत्वबूर बात ये है कि जब विस्तार रुकता है तो ये हर जगा एक ही तरह है और समय पर नहीं रुकता है ये कुछ जगहों पर रुक जाता है और कुछ जगहों पर जिने हम मल्टिवर्ज भी कहते हैं ये चलता रहता है इने पॉकेट उनिवर्ज भी कहते हैं इन पॉकेट उनिवर्ज की संख्या की कोई सीमा नहीं है मैं यहां ये पॉइंट समझानी के कोशिश कर रहा हूँ कि मल्टिवर्स के बीच में शायद हम इन में से किसी एक पॉकेट इनुवर्स के बीच में रह रहे हैं हो सकता ही कि इन में से हर पॉकेट इनुवर्स में फिजिक्स के दूसरे नियम भी लगते हूँ हमारे ब्रह्मान में चार शक्तियां तालमेल में हैं, जिसके वजह से जीवन बनता है, सम्रिद्ध होता है और उसका अंत होता है लेकिन डॉक्टर गूत के पॉकेट युनिवर्सेज में ऐसी कई शक्तियां हो सकती है वहां नियम अलग-अलग हो सकते हैं और इनका जोड़ तोड़ अलग हो सकता है हो सकता है कहीं इलेक्ट्रो मैगनेटिजम दीखो, कहीं पर ग्रैविटी जादा हो और इसका हर युनिवर्स में अलग ही परिणाम देखने को मिल सकता है शायद वहां मानव जीवन की कलपना भी ना की जा सके डॉक्टर एलन गूत कहते हैं कि हमारे युनिवर्स की इस अरेंजमेंट में किसी उपरी शक्ति का हाथ नहीं है बलकि स्वभाग्य से हमें ये अरेंजमेंट मिल गई है ब्रम्हांड और उसकी उत्पत्ति के पीछे के कारण वेग्यानिक गलियारों में दशकों से बहस का एक मुद्दा रहे हैं और इन्हीं विवादों को दूर करने का काम गैरेट लीसी जैसे वेग्यानिक कर रहे हैं एक ऐसी त्योरी जिसके गणितिये समिकरणों से हम ब्रम्हांड को समझने की अपनी स्यात्रा में सच के बेहत करीब पहुँच सकते हैं पर अभी ये सब कुछ गैरेट लीसी के सिर्फ दिमाग में है एक यूनिवर्स, चार्शक्तिया और करोडो गैलक्सीज इस दुनिया में चीजों की इतनी सही बनावट मगर उनके पीछे का उलज़ा विज्ञान शाय दुनिया के सबसे समझदार विज्ञानिकों को भी पागल कर सकता है ये सब इस तरह कैसे फिट हुआ? क्या ये सब एक सिंगल डिजाइन का हिस्सा है जिसे हम प्रम्हांड कहते हैं? अगर हमने इसका पता लगा लिया तो क्या हम इश्वर को जान लेंगे? विज्ञानिकों ने दशकों से करोडों डॉलर्स खर्च करने के बाद एक परमाणू तोड़क मशीन बनाई हैं जिससे उन चार शक्तियों के काम को समझा चा सकेगा उन्होंने ये खोच की कि माइक्रोस्कोपिक लेवल पर मौजूद कड़ों के द्वारा बनते रही उर्जा से बड़ी बड़ी चीजों में मूवमेंट होती हैं इलेक्ट्रो मैगनेटिजम की शक्ति में फोटोन्स महत्वपूर्ण होते हैं और स्ट्रोंग फोर्स में महत्वपूर्ण होते हैं ग्लूओंस डबलू और जी बोजॉंस के द्वारा वीक फोर्स उत्पन्न होती है मगर उन्हें कभी ग्राविटी को कैरी करने वाली फोर्स नहीं मिली लेकिन उन्होंने इसके लिए एक टर्म दिया ग्राविटान्स और इसी वजह से ब्रह्मान के रहस्य गणित के समीकरणों में फसे रह गए लेकिन जब ग्यारट लीसी जैसे वेग्यानिकों ने उसे सुलजाने का बीड़ा उठाया तो उनके सफल होने की कुछ उम्मीदे बनती नजरा रही है सत्तर के दशक में जब लोगों को स्ट्रॉंग और वीक फोर्सिस के बारे में पता चला तो उन्होंने बेहत जल्दी ही एक यूनिफाइड थ्योरी त्यार कर ली उन्होंने पहले से मालूम दूसरी शक्तियों को भी उसमें जोड़ना चाहा लेकिन ग्राविटी जैसी शक्ति को उनके समीकरणों में फिट करना आसान नहीं था क्यूंकि उसके बारे में जानकारी काफी कम थी जानकारी ना होना इस प्रॉब्लम के लिए शायद एक छोटा शब्द है इसलिए दुनिया के सबसे बहतरीन लोगों ने भी यूनिफाइड थ्योरी से मूँ मोड लिया है लेकिन गैरिट में वैसा नहीं किया उनके पास एक विजन था मैं ग्राविटी के साथ दूसरी शक्तियों के कॉम्बिनेशन के इस अनोखे स्ट्रॉक्चर्स को समझने का काम कर रहा था फिर मुझे लगा कि क्या ये सब अलग अलग ना होकर एक भी तो हो सकते है ये पूरा स्ट्रॉक्चर एक बड़े से ली ग्रूप का हिस्सा भी तो हो सकते है ली ग्रूप दरसल एक mathematical shape होती है जिसमें बहुत सारे circles एक दूसरे में अलग लग दिशाओं में twist किये जाते है अरेंज किये जाते हैं और अंत में इससे एक pattern बनता है अगर हम सबसे simple ली ग्रूप को समझना चाहे तो तीन circles की help से समझ सकते हैं एक circle के अंदर से दूसरे circle को एक दिशाओं से लंबवद डालो और फिर तीसरे circle को उन दोनों circles के बीच में एक तीसरी दिशाओं से लंबवद डालो तो इस तरह एक 3D structure बनता है इसे torus भी कहते हैं जो डोनट की तरह देखता है मगर ये बस शुरुआत थी Garrett ने ये circle arrangements 248 बार दोहराई और उन्हें end में एक ऐसी complex ship मिली जिसे तीनों dimensions में भी ठीक से समझा नहीं जा सकता है इसे उन्होंने E8 group नाम दिया हमारे लिए ये बस एक pattern है लेकिन लीसी की नजरों में जिस तरह से सारे circles एक दूसरे से जुड़े हुए हैं दुनिया की जादतर चीजों के भीतर मौजूद particles के सजावट भी कुछ वैसी ही होती है Physics में हम इस pattern में मौजूद हर circle को एक elementary particle की तरह मान सकते हैं सानिध्य में हो सकता है इसमें photons, gluons और दूसरे weak force particles भी शामिल है Garrett ने महिनों तक इस pattern को खुरेदा वो लगातार physics और गणित के समिकरणों को आपस में जोड रहे थे और फिर एक दिन उन्होंने एक pattern समझ लिया कि structure में कुछ कण ऐसे भी होते हैं जो graviton को कभी देखी नहीं पाए और उनकी एक होज physics में एक क्रांती जैसी थी जिससे ये समझा जा सकता था कि प्राक्रतिक समिकरणों में gravity आखिर कैसे fit होती है ये देखना कि gravity ली गुरुप की दूसरी शक्तियों के साथ कैसे combine हो रही है मेरी जिन्दगी के सबसे खास और रोमांच पलों में से एक था डॉक्टर ली समोलन दुनिया के एक जाने माने physicist है और वो लीसी के काम को गंभीरता से follow भी कर रहे थे ये जानने के लिए कि लीसी कैसे एक ही समिकरण में प्रकृती की सारी शक्तियों को समेच रहे है मेरे हिसाब से लीसी जो काम कर रहे हैं वो एक high risk high reward वाला काम है और अगर वो उसमें काम्याब हो जाते हैं या हमें उस दिशा में कोई और बढ़िया जानकारी मिल जाती है तो ये प्रकृती को समझने में हमारे लिए मील की पत्थर जैसी खोज होगी क्योंकि ये एक ऐसी परिकलपना है जिस पर दुनिया की सबसे अच्छे दिमागों ने भी काम करना छोड़ दिया है क्योंकि शायद सबको यही लगता है कि सारी शक्तियों को एक ही समीकरण में ढालना लगभग नामुम्किन है इन कड़ों के आपसे संबंध को दिखाने वाले पैटर्न के बारे में कहते हैं कि वो इनसे कभी न कभी एक बेहद आसान थियोरी बना लेंगे जिससे सब कुछ साफ हो जाएगा उन्हें लगता है कि उनकी रिसर्च में शायद वो कुछ ऐसे कड़ों की भी खोज कर लेंगे जो अभी तक नहीं खोजे गए और दुनिया भर के वैग्यानिक जिनकी तलाश में थे ऐसा एक कड़ है जो फिजिक्स की दुनिया में तहल काला सकता है और वो है हेग्स बोजॉन हेग्स फिल्ड को समझने की कोशेश पूरी दुनिया में आज भी चल रही है इसी बीज स्विजल लैंड के शहर जिनीवा में रिसर्चर्ज मानविय इतिहास के सबसे शांदार माइक्रोस्कोब लेच सी की हेल्प से कुछ निश्चित चीजों पर सभी तरह के डिस्कवर्ड कड़ों की बॉंबार्डिंग करवा रहे हैं ताकि हेग्स बोजॉन को अलग किया जा सके और शायद इस प्रयास से वे उन कड़ों की खोज भी कर पाए जिनके होने की आशंका ग्यारट जता रहे थे और अगर इन प्रयासों से ये पता चल जाए कि वैसे कण सच में है तो लीसी की थियोरी अफ एवरिफिंग का खाका तयार किया जा सकेगा जिसमें हम यूनिफाइड मैथेमेटिक एक्वेशन जियोमेट्री और फिजिक से दुनिया की हर चीज के अस्तित्व को समझ पाएंगे वो यूनिफाइड मैथेमेटिक एक्वेशन जिसने हमें सूरज को, सितारो को, हर चीज को इस ब्रहमान में बनाया है ये एक तरह से हमारी दुनिया को बनाने वाले मगर दुविधा ये है कि वो शक्स जो हमें ब्रहमान और भगवान को समझने के इतने करीब लेकर जा रहा है वो खुद ही भगवान में नहीं मानता ये मेरे लिए भी सर्प्राइजिंग है कि इतनी महनत से समझे गई इस गुथे हुए स्ट्रक्चर को खोजने के बाद मैं एक ऐसी धारना पर विश्वास करूँ जो किसी क्रियेटर के होने की बात कहती है जो कोई बहुत बड़ा मैथमेटीशन है या किसी जादूगर से कम नहीं है गैरेट के दिमाग खोल देने वाली रिसर्च भगवान के खोज के पास जा सकती है या गैरेट अपने ही मूँ के बल गिर सकते है प्रकृति में लेंदिन का एक प्रोसेस होता है और ऐसा ही विज्ञान में भी हम भी कटाक्ष करके और चीजों को जुटला करके बहतर की तलाश में आगे निकलते हैं लेकिन ये सब कुछ एक विज्ञानिक के साहस और जरुवत पर निर्भर करता है और लीसी ने जो शुरू किया है उसके लिए बहुत दम चाहिए होता है लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो सही है मगर मुझे लगता है कि विज्ञानिक समाज को आगे बढ़ाने के लिए साहस के साथ ऐसे ही आइडियास की जरुवत होती है गैरेट के पास ये मौका है कि वो ब्रह्मांड के क्रियेशन से जुड़े हर तथ्य को एक एक इक्विशन में ढाल पाए जैसा करने में न्यूटन और आइंस्टाइन जैसे वेज्ञानिक भी फेल हो गए मगर क्या होगा अगर लीसी गलत हो गए तो और अगर कोई ऐसा समिकरण हुआ ही नहीं जो पूरे ब्रह्मांड को अपने अंदर समेट सके ये सवाल शायद इस शक्स को परिशान नहीं करेगा क्योंकि ये मानते हैं कि हम सब को बनाने वाला बाहर ब्रह्मांड में नहीं बलकि यही हमारे भीतर है और एक दिन वो एक स्विच की हिल्प से उसे ढूर निकालेंगे अपनी क्रियेटर से मिलने के लिए अरसे से हम लोग ध्यान, उपवास, प्रार्थनाएं और ना जाने क्या क्या कर रहे हैं लेकिन हो सकता है कि जिसे हम बाहर खोज रहे हैं वो हमारे दिमाग के दाहिने हिसे में ही घर कर बैठा हो जिसके पास जाने के लिए हमें बस कुछ शक्तिशाली चुम्ब किये तरंगों की जरुरत हो यह है डोमिनिका यह सर्थ बिर्यान तरियों में एक नर्सिंग स्टूडेंट है और आज शायद वो भगवान से मिलने वाली है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि डोमिनिका कोई बहुत चतुर या धार्मिक किस्म की लड़की नहीं है मैं भगवान पर विश्वास करती हूँ लेकिन इससे मेरा मतलब यह नहीं कि मैं रोज यचाँ जाकर उनसे मिलू मेरे विचाँस से तो वो हर जगा है डोमिनिका इस वक्त जिस एक्सपेरिमेंट के लिए जा रही है उसके बारे में उसे बताया गया है कि वो एक रिलाकसेशन एक्सपेरिमेंट है और ये है वो आदमी जो एक्सपेरिमेंट करने वाला है और इनका नाम है डॉक्टर माइकल प्रिसंचर ये लोरेंचिन युनिवर्सिटी के बेस्मेंट में अपनी एक साइन्स लैब चलाते हैं हमारे रिसर्च और एक्सपेरिमेंट काफी सीधे लेकिन जटिल से हैं हमारा आइडिया सिंपल है कि हम दिमाग के हर उस हिस्से में जाकना चाते हैं जहां से हमारी दुनिया के कुछ सबसे एहम कॉंसेप्स को पनाह मिलती है धर्म और भगवान उनमें से एक हैं दॉक्टर प्रिसंजर एक नियूरो साइंटिस्ट है उनका मानना है कि भगवान सिर्फ हमारे दिमाग में ही रहते हैं उनका दावा है कि शायद उन्हें पता है कि भगवान दिमाग के कौन से हिस्से में रहते हैं हमारे लिए सबसे इंट्रेसिंग सवाल था कि हमारे दिमाग हमारे अस्तित्व को कैसे देखता है और जब हम खुद से सवाल करते हैं तो हमारे जवाब हमें हमारी भाशा मिलता है अब भाशा का जहा तक सवाल है ये हमारे दिमाग के बाए हिस्से से आती है और फिर हमने ये सोचा कि इसे बैलन्स करनी के लिए दिमाग के दाए हिस्से में क्या होता होगा और हमें मालूम पड़ा कि हमारे दाहे हिस्से में एक special sense होती है जो तमाम तरीके कि अनुभवों और अनुभूतियों पर reaction देती है और अगर आप सोचे तो हमने भगवान को भी आज सक अनुभवी किया है भगवान के इस अनुभव को बनाने के लिए उन्हें इस पीले रंग के हेलमेट को डोमिनिका को पहनाना होगा डॉक्टर प्रिसंजर इसे दगॉड हेलमेट कहते है ठीक है तो अब हमें हेलमेट पहनना चाहिए हमारी अप्रोच काफी सिंपल थी कि अगर हमें दिमाग को गहराई से समझना है तो इसके लिए लाब ही सबसे सही जगे होगी तुम बस शान्त मन से अगले एक घंटे के लिए सब कुछ अनुभव करने की कोशिश करो डॉमिनिका को येलो हेलमेट पहना कर एक अंधिरे कमरे में बंद करने के बाद इनकी रिसर्च टीम उसकी दिमागी तरंगो को स्टडी करने वाली है कुछी मिनिटों में डॉमिनिको का दिमाग उसे धीरे-धीरे शान्त करने लगता है उसके बाद डॉक्टर प्रिसंजर की टीम एक चुम्ब की एक कॉयल की मदद से उसके दिमाग के दाहिने हिस्से को कुछ समविदनाए भेजेंगे ये समविदनाए एक हैंड रायर जितनी ही शक्ति शाली होगी हम इस परिकल्पना पर शोद कर रहे हैं कि जैसा आपने सुनाई होगा कि कुछ लोग अपने मरने की भविश्वानिया कर देते हैं जो काफी एंग्शिस कर देने वाली बात है ठीक वैसे ही हम इसकी विपरीत धारा में चलने का प्रयास कर रहे हैं हम उस एंग्जाइटी का अंत तलाश कर रहे हैं क्योंकि जब तक अंत नहीं मिल जाता वो परिशानिया खत्म नहीं की जा सकती और जब तक परिशानिया हमारे मन में रहेंगी उसके विपरीत विश्वास के रूप में धर्म और भगवान भी रहेंगे यही सच है डॉक्टर प्रेसिंजर का मानना है कि हमारे दिमाग के दाहिने हिस्से में ही मृत्यू और उत्पत्ती दोनों के विचार आते हैं और यहीं हम भगवान के प्रती अपनी आस्था भरे विचारों को रखते हैं लेकिन उन्होंने अपने गौड हेलमेट को कुछ इस तरह बनाया है जिससे आस्था के यह भाव या भगवान के करीब होने का अनुभव माना द्वारा ही बनाया जा सके लगबग एक घंटे तक डॉमिनिका को अंधेरे कमरे में बंद करके यह एक्सपरिमेंट पूरा करने के बाद अब बारी है उसके अनुभवों को जानने की या शायद भगवान को जानने की क्या तुम्हें अपने आसपास किसी की मौजूदगी का एसास हुआ हाँ मुझे मेरे अगल बगल में उस लोगों के खड़े होने का एसास हुआ ठीक है क्या तुम उसके बारे विश्थार से बता सकती हो नहीं वो बिना चेहरवाली परचायों की तरह थे और उन्होंने मु इस्परिमेंट में शामिल होने वाले 80 प्रतिशत से भी जादा लोगों ने डॉमिनिका की ही तरह भले ही वो धर्म में मानते हो या नहीं हो गौड हेलमेंट लगाने के बाद ऐसा ही एहसास किया जब हमने उसके शरीर के दाईने हिस्से को उत्तेजित करवाया तब वो अपने आसपास तरही तरही की चीजों को अनुभव करने लगी उसना में बताया कि उसने पांच बेशकल परचायों को महसूस किया मैं कुछ देख नहीं पाई लेकिन मुझे महसूस हुआ कि हमें जमिन से कुछ फीट उपर थी और अखेली नहीं थी अचा अचा उपर की ओर उसने अपना अनुभव बताते हुए साफ किया कि वो सिर्फ उपर के हिस्सों को देख पाई और इससे हम उसके राइट टेंपल लोग के उत्तेजित होने की पुष्टी कर सकते हैं क्या तुम ये साफ साफ बता सकती हो कि तुमने जो भी महसूस किया वो तुमारे मन का बनाया हुआ वहम तो नहीं है मैंने खुद कोई यहां नहीं बलकि एक सड़क पर लिटा हुआ महसूस किया मेरा सर मेरे शरी से जुड़ा हुआ नहीं था मैं उसे अलग देख सकते थी मैं देख पा रही थी कि उसमें से एक उश्मा निकल रही है काफी घरा महसूस किया अच्छा तो तुमने महसूस किया कि तुम्हारा सर तुम्हारे शरी से जुड़ा हुआ नहीं है हाँ और तुमने बताया था कि तुमने काफी अजीब परचाईयां देखी जी भला हवा में कौन नहीं औरना चाहेगा लेकिन मुझे आग के बीच नहीं जाना ठीक है तुम्हें कौन सा अनुभव अच्छा लगा पहला या दूसरा पहला अच्छा पहले वाला ठीक है अच्छा ठीक है उसे एक शानदार अनुभव हुआ लेकिन आप समझ सकते हैं कि यह सब हमने इक्रियेट किया था और वो इसे समझ नहीं पा रही है अब आप ही जरा सोचिये कि जब प्रकृति अपने नैच्छल साधनों के माध्यम से हमारे ब्रेन को उत्तेजित करती होगी तो हमारे दिमाग में भगवान के विचार आना उसकी तस्वीर बनाना कितना लाजमी है शायद इसे के कारण हम भगवान और प्रकृति को तवज्जु देते रहते हैं जबकि सारा केल हमारे दिमाग के उत्तेजनाओं का है डॉक्टर प्रेसिंजर का ये एक्सपेरिमेंट कई सारे सवाल भी खड़े करता है और कई संभावनाओं के रास्ते भी खोलता है कि क्या आध्यात्मिक अनुभव मानविय प्रेणा से उत्पतित किये जा सकते हैं इसमें कोई दो मत नहीं है कि अमने भगवान और धर्मगुरों के आपसी मिलन के जो भी किस्से सुने हैं वो कहीं न कहीं चालाकी से बनाई एक कहानी से लगते हैं एब्रहेम, मोजेज, नेटिव अमेरिकन शामन्स और वो सभी जो भगवान से संपर्क के दावे करते रहे हैं उन्होंने यही कहा हैं कि उन्हें ध्यान या साधना के साथ अचानक एक अनुभूती हुई और उन्हें लगा कि भगवान ने उनसे मिलकर उनसे बाते की और उन्ह और शायद इसी वज़े से ये हो सकता है कि वो अपने दाहिने टेंपल लोग में इस उत्तेजना को खोदी उत्पन करने में कामियाब हो गए हो लूथर के किस्से पर गौर करें तो वो एक रोज प्रकाश को देखकर चकित हो गया था जिन्होंने इन लोगों पर काफी गहरा असर छोड़ा और यहीं से ये कहानी इंट्रेस्टिंग हो जाती है कि उनका दिमाग ना सिर्फ इन अनुभवों को बना रहा है बलकि समाज और प्रकृती से मिलने वाली उत्तेजनाओं को भी सत्ते साबित कर रहा है जब समाज हमारी विचारधारा पर असर छोड़ता है जो परिवर्तन हमारे दिमाग में होता है इसके लावा और भी ऐसे कई तत्व होंगे जिससे हमारे दिमाग और भी उत्तेजित होता होगा लेकिन हम अभी तक उन्हें ठीक से नहीं जान पाए हैं और ये सब मिलकर ही हमें इश्वर की होने की अनुबूती करवाते हैं सद्यों से करोडों लोगों ने अपने जीवन को इस विश्वास पर जिया है कि उपर कोई इश्वर बैठा है जो उन्हें देख रहा है उनकी परवा कर रहा है इश्वर वो है जिसने बनाया है और संभाल भी रहा है डॉक्टर प्रेसंजर का गोल्ड हेलमेट हमें ये बतलाता है कि हम शायद भगवान के होने के विश्वास को कई सारी भावनाओं के जुड़ जाने के करण अनुभव करते हैं शायद भगवान न हम में हो और ना ही वो हमें संभाल रहा हो, शायद भगवान सिर्फ हमारा ब्रह्म हो। क्या हम उसे अपने दिमाग के किसी कोने में ढून पाएंगे? या कोई थियोरी उनके होने या ना होने के रास को खोल पाएगी? आईए थोड़ा और करीब से एक और विचित्र संभावना को समझने की कोशिश करते हैं यहां से शुरू करते हैं विल राइट एक क्रियेटर है, कम से कम एक यूनिवर्स के तो ब्लॉक बस्टर विडियो गेम दसिम्स में इस सौफ़वेर जीनियस ने डिजिटल लोगों की एक अलग ही दुनिया बनाई जो अलग होकर भी हमारे दुनिया से काफी मिलती जुलती थी दसिन को बनाते वक्त हम उसके करदारों में ज़ाद से ज़ादा मानविय हाव भाव रखना चाहते थे जिसके लिए हमें कम्प्यूटर को ये समझाना था कि हम इंसान दरसल सोचते कैसा हैं असल दुनिया में मेरे विचार से हम इंसानों में सबसे बड़ा गुण ये है कि हम अपने करदारों को वक्त, जगह और लोगों के हिसाब से बदल लेते हैं और हम ये कोशिश करते हैं कि हम अपने सामने वाले परसन को अनुभवों के साथ खुद को जोड़ लें मगर जड़ा सोचिए कि आप कितनी एंपथी इस वक्ति के लिए महसूस करेंगे और कितनी इस आदमी के लिए कंप्यूटर की शक्तियों में पिछले कुछ दशकों में जित्रा विकास हुआ वो अदभुद है और कंप्यूटर ग्राफिक्स में जो रियलिजम आया है वो बिलकुल हमारी असल दुनिया के साथ साथ चल रहा है मगर जब कंप्यूटर के किर्दार हमारे दोस्तों की तरह हमारी तरह देखने लगे और हमारी जीवन की असली और नकली स्थितियों के बीच की लाइन मिटने लगे तो ये एक चुनोती है कंप्यूटर ग्राफिक्स अब इंक्रीजड रियालिटी के सफर पर चला गया है आप इने कंप्यूटर ग्राफिक्स और मुवीज में साफ साफ देख सकते हैं कैलिफोर्निया के पैसे दीनिया लैब के एक कंप्प्यूटर साइंटिस्ट का मत है कि शायद भगवान एक बहुत बढ़िया कंप्प्यूटर जीनियस है और वो अपने इस विश्वास को साबित करने के लिए सबूत जुटा रहे हैं रीच्ट रेल नासा के साथ मार्स मिशन पर थे और उन्होंने नेप्ट्यून, सैटन जैसे ग्रहों के आसपास कुछ उपग्रहों को खोजा है। उन्होंने सोलर सिस्टम की भी कुछ बड़िया तस्वीरे लेने में वेज्ञानिकों की हेल्प की है। उनके लॉजिकल माइंड और टेक्नोलोजी प्रेम का जवाब नहीं है। और अब वो अपने लॉजिक से एक बड़ा सवाल सुलजा रहे है। हमारा ट्रियेटर आखिर है कौन? जब हम ईश्वर और उनके बनाए ब्रह्माहन की कलपना करते हैं और उसके अस्तित्व के बारे में सूचते हैं तो सबसे पहला सवाल यही आता है कि भगवान कौन है? और हमें उनकी जरुवत आखिर क्यों मैसूस होती है? क्यों वो सभी डामेंशन्स के द्वारा संसार की हर चीज से जुड़े हुए हैं? क्यों उन्होंने इस दुनिया को और हमें बनाया हैं? और क्या वो फिजिक्स के लोज को बदल सकते हैं? शायद ये सभी बेहद जाय से सवाल हैं? पिछले कुछ दशकों में कंप्यूटर की शक्तियां लगातार बड़ी हैं. यह हर दो साल यह 18 महीने में दुगनी स्पीट पकड़ रही हैं. लेकिन रिसेंट रिसर्ट से मालुम पड़ा है कि यह समय सिर्फ 13 महीनों का है. जितना विकास पिछले दो दशकों में हुआ था वो पिछले 13 महीनों में हुआ है. आज की तारीक में दुनिया के सबसे तेज कंप्यूटर इंसानी दिमाग की शमताओं को एक तगड़ा कंप्यूटिशन दे रहे हैं. और कुछ शेत्र में तो वो बहतर भी कर रहे हैं. उनमें इतनी शमता आ चुकी है कि वो एक बार में अ कंप्यूटर हमारी जन संख्या पर कोई प्रभाव छोड़ पाएंगे? इसका जवाब शायद इस काले बक्से में छुपा है. मेरे पास इस बक्से में यहां एक इंसानी दिमाग का मॉडल है और एक लैप्टॉप है. और आपको बता दूँ, विजन, आयात और शमता के मामले में ये दोनों लगभग बराबर होते हैं. लेकिन फिर भी इंसानी दिमाग ऐसे कई काम कर सकता है, जो कई लैप्टॉप य और वो इसके जवाब देंगे. लेकिन अब आप कैसे मालूम करेंगे कि दरसल इन में से जवाब किस ने दिया है? और अगर हम ये अंतर नहीं बता पा रहे हैं, तो हमें ये सुईकार करना होगा, कि इनकी शमताएं एक जैसी ही होती हैं. और जब हम इंसानों में सेल्फ कॉ कि वो आज हमारे आसपास मौजूद चीजों के फोटो सिमुलेटेड वर्जन्स को पृत्वी के बातवरण में धाल पाएंगे. मान लीजे कि हमारे पास एक बेहद एडवांस आटिफिशल इंटेलिजिन्स स्टिमुलेशन है, जिसके द्वारा हम इस दुनिया का नव निर कर रहे हैं, जिसके लिए हम उसके अंदर सिमुलेशन और कोट्स डाल रहे हैं. ऐसा करके हम वहां के भगवान तो बन जाएंगे, लेकिन रीज की खोज इस बारे में है ही नहीं. उल्टा उनका असली काम तो दिमाग हिला देने वाला है. उनका मानना है कि अगर विज्यान भगवान के होने के आशंका को तूल दे सकता है, तो शायद वो सच में हूँ. शायद हम सभी सिम्स गेम के किरदारों की तरह हों, और हमें बनाने वाला एक बड़े से सूपर कम्प्यूटर में हम सब को देख रहा हूँ. मशीनों का विकास अब चरम पर है. कम्प्यूटर्स अल्रेडी दिन भरके कई जरूरी काम हमारे लिए अब करने लगा है. क्या अब उनका प्रभाव हम से जादा है? और क्या हमारा क्रियेटर किसी तरह का कॉज्मिक कम्प्यूटर जीनियस होगा? रीजटरेल का मानना है कि हम सभी शायद किसी बहुत बड़े कम्प्यूटर सिमूलेशन का हिस्सा है. और हमारा क्रियेटर हमें कंट्रोल करने के लिए किसी सूपर कम्प्यूटर का इस्तमाल कर रहा है. जिसे हम भगवान की शक्तिया समझ रहे हैं. और उन्हें लगता है इ ठीक ऐसा ही प्रकृति की दूसरी चीजों के साथ होता है. वे भी छोटे अणूओं में तूट जाती हैं. इसे पूर सदियों में वेज्यानिकों ने मैटर के बनने के पीछे अणूओं और परमानूओं की निश्चित सनरचना होने की बात बताई थी. और क्वांटम मेकैन का ये रूल पूरे ब्रह्मान में लागो होता है. संपूर्ण ब्रह्मान पर. आप देखिए कि ब्रह्मान कैसे बिहेव करता है. या हर बड़ी चीज छोटे-छोटे कौंटम अणूओं से बनी हुई है. और वे अणूओं परमानूं से मिलकर बने हैं. जगे, वक्त, सब कुछ कौंटम अणूओं से घिरा हुआ है. जिसका अरतिये हुआ कि ब्रह्मान में इनकी संख्या निश्यत होगी. जिसका मतलब हुआ कि इन्हें किसी ना किसी तरीके से गिना जा सकता है. कौंटम मेकैनिक्स का मतलब है कि जो भी हम और आप देख पा रहे हैं, वो सब कुछ छोटे अणूओं और बड़े-बड़े कंप्यूटर कोट से बनाया जा सकता है. लेकिन क्या सच में ब्रह्मान को किसी बड़े से सूपर कंप्यूटर के द्वारा ओपरेट किया जा रहा है. रीच्ट रेल के इस फिजिक्स लैब में अब करीबन 100 साल पहले के एक पुराने एक्सपरिमेंट को अंजाम दिया जा रहा है. चलिए उसे समझते हैं. हम हमारी फिजिक्स लैब के एक छोटे से रूम में हैं और आज हम एक ऐसा एक्सपरिमेंट करने वाले हैं जो 1928 में किया गया था. इस एक्सपरिमेंट में हम एक इलेक्टरॉन बीम को ग्रेफाइट की एक प्लेट के उपर से गुजारते हैं. और आप देख सकते हैं कि ऐस करने पर इस प्लेट पर एक पैटन जैसा कुछ बनने लगता है और जब हम उसकी इंटेंसिटी को बढ़ाते हैं तो ये पैटन और बढ़ा होने लगता है. इस एक्सपरिमेंट में एक इलेक्टरॉन गन से ग्रेफाइट परमाणूओं को अलग किया जाता है जो सामने वाल प्लेट पर एक रेंडम पैटन बनने लगता है लेकिन कम इंटेंसिटी के साथ ये एक परफेक्ट पैटन बनाता है जैसे बीम के हर इलेक्टरॉन को मालूम हो कि ग्रेफाइट पर कहा वार किया जाना है तार्गेट बड़ा होने के बावजूद हर इलेक्टरॉन सटीक तर जाता है जहां उसे करना चाहिए ये बहुत ही अद्भूत चीज़ है बीम के लेक्टरॉन को किसी तरह से मालूम हो जाता है कि उसे कहां पर जाना है और इसलिए वो इतना परफेक्ट पैटन बना पाते हैं इस एक्सपरिमेंट से समझ आता है कि हम मैटर को जैसा देखते है वो उसकी पूरी अवस्था नहीं है असल में मैटर डिफ्यूस्ट कंडीशन में होता है क्वांटम मेकैनिक्स के ये सारे रूल्स दुनिया के हर चीज़ पर लागू होते हैं यानि जब हम उन्हें देखते हैं तो वो वहां है लेकिन जब हम उन्हें नहीं देखते तो शाय का कोई गेम खेल रहे हैं या सिंसिटी में है जहां पर आप कहीं भी खुम सकते हैं आप जहां देख रहे होते हैं कंप्यूटर प्रोग्राम वही बना देता है और युनिवर्स भी कुछ वैसा ही करता है वो आपको वही दिखाता है जो आप देख रहे होते हैं लिकिन जैस जैसे ही आपकी नजर हटती है, वो शायद वहां से गायब हो जाता है। हमारी दुनिया छोटी चीजों से मिलकर बनी है, और इसके पैटरन बिलकुल वैसे ही है, जैसे किसी कम्प्यूटर के सिमुलेशन्स के होते हैं। रीच टेलर ने उन सारी संभावनाओं पर काम किया है, जिसमें हम सब एक बड़ी सी सिमुलेशन का हिस्सा है, जो शायद उस धारणा को कम कर देगा कि कोई भगवान है। यहां सवाल यह है कि ऐसा होने की कितनी संभावनाएं हैं, और कितनी ऐसी चीज़े हैं जो इन संभावनाओं को सही साबित कर सकती हैं। मैं एक कदम पीछे जाकर यह कहना चाहूंगा कि ब्रह्माहंड तेरा दिशमलव साथ बिलियन साल पुराना हैं और मैं खुद पचास साल का हूँ और शायद भगवान की क्रेशन पर सवाल कर रहा हूँ। इसकी क्या शौर्टी है कि मैं संभावना को सच कर सकूँ का। शायद यह नामुम्किन होका। और अगर कोई कोई कोइंसिडेंट हो भी गया तो हो सकता है कि हम इस संभावना के दूसरी तरफ मिलें। शायद अपने ही जैसे दूसरे लेकिन भविशे के लोगों से। हमारी दुनिया शायद एक कॉम्बिनेशन या सिमुलेशन का गठ जोड हो। लेकिन एक बात तो साफ है कि इस गठ जोड का सबसे जादा फाइदा हमारे फ्यूचर हूमन्स को ही हो सकता है हमारे आने वाले कल को। शायद भगवान को ऐसे लोग पसंद आए जो अपनी शक्ती से अपनी दुनिया का विस्तार कर पाए और शायद ये काफी अजीब आईडिया होगा लेकिन रीज के लिए ये हमारे आध्यात्म से जुड़ा हुआ है। मुझसे कोई भी ये पूछ सकता है कि तुम्हारा मत क्या है क्या तुम ये कह रहे हो कि ये सब कुछ एक कम्प्यूटर स्टिमूलेशन है और हम सब कोई बेहद एडवांस गीम के अंदर हैं लिकिन मैं ऐसा नहीं कह रहा है। मेरे विचार से हम एक बहुती सुंदर विकास के बीच में हैं जो लगातार अपना स्वरू बदल रहा है। जिससे हम ये समझ सकते हैं कि हम कैसे इवॉल्व हुए हैं और कैसे एक बैलन्स के साथ यहां तक पहुँच पाए हैं। और हमने इतनी समझ पाली है कि आगे की दुनिया को शायद हमारे ही फ्यूचर हुमन्स भगवान की तरह चलाएंगे। और मेरे लिए ये सबसे बड़ा अध्यात्मिक लेसन हैं और यही मेरा धर्म है। कहां जाता है कि भगवान हमारे नौलेज क्रैक्स में कहीं छिपा हुआ है। लेकिन समय के साथ ये क्रैक्स छोटे होते जा रहे हैं। हम ऐसा फिजिक्स में भी देख सकते हैं कि कोई भी समस्य शुरुवात में काफी जटिल होती है। लेकिन जब हम उसे टुकडों में देखना शुरू करते हैं तो वो सरल बनने लगती है और अगर आप एक क्रिएटर की परिकलपना करते हैं तो ये भी मान बैठते हैं कि शायद उसने और भी काफी चटिल चीज़े बनाई होंगी और मेरे लिए यही एक फिलोसफिकल मॉड और विए के पास भी और हमारे पूर्वजो के पास भी इस मेरे विचार से विग्यान की मदद से हमें सवाल पर चर्चा कर सकते हैं और उसके लिए कुछ प्रात मिख़़ ढून है लिकिन यह सवाल को पूरी तरह से सॉल्व नहीं करेगा और इसी वजह से हमें अपनी का अंदासा हो जाएगा वो human instinct जो हमारी जिग्यासा को बढ़ाती है शायद इन सवालों के जवाब ढूंटे रहे शायद एक दिन विज्ञान हमें एक ऐसा तरीका दे देगा जो हमें cosmic glass की इस दुनिया से बाहर निकाल सके और हमें मिलवा पाए हमारे असली निर्माता से अगर वो है तो क्या आप उन लोगों में से हैं जो ब्रह्मान के रहस्यों की investigation करना पसंद करते हैं क्या आप चाहते हैं कि आप विज्ञान के सबसे deep topics पर चर्चा करें तो हमारा through the wormhole season one course आपके लिए पूर्णता उप्योगत है डॉक्टर मॉर्गन फ्रीमिन द्वारा ने तृत्विस कोर्स के माध्यम से आप time और space के मामलों पर advanced physics के सबसे रोचक विश्यों के माध्यम से एक यात्रा पर जाएंगे जहां आप ब्रह्मान के सबसे रहसमई तत्वों को खोलेंगे जो वज्यानिकों के लिए सदियों से रहसे का विश्य बने हुए हैं रोचक lectures और activities के माध्यम से आप बहुतकी में नवीनतम सिध्धानतों के बारे में सीखेंगे जिसमें आप जानेंगे इस देर अ क्रियेटर शुरवात से पहले क्या था हम यहां कैसे आए जैसे अनेक topics जैसे मुद्दे शामिल होंगे तो आज ही sciencedocuments.graphy.com पर जाकर हमारे scores through the wormhole season 1 को खरीदें और पाएं इस course की lifetime access